naipuranikathakahani को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कार्तिक मास में रोज किसी पवित्र नदी में स्नान करना और कार्तिक भगवान की कृपा का महात्म्य सुनना, इतना भी अगर आपने कर लिया तो आपका उद्धार हो जाएगा। कार्तिक मास में कार्तिक भगवान की महिमा की कथा आइए सुने। किसी गांव में एक बुढ़िया रहती थी और वह कार्तिक मास का व्रत रखा करती थी। उसके व्रत खोलने के समय कृष्ण भगवान आते और एक कटोरा खिचड़ी रखकर चले जाते। बुढ़िया के पड़ोस में एक औरत रहती थी। वह हर रोज़ यह देखकर ईर्ष्या करती थी कि इसका कोई नहीं है, फिर भी इसे खाने के लिए खिचड़ी मिल ही जाती है। एक दिन कार्तिक महीने का स्नान करने बुढ़िया गंगा नदी में गई तो पीछे से कृष्ण भगवान उसका खिचड़ी का कटोरा रख गए। पड़ोसन ने जब खिचड़ी का कटोरा देखा और देखा कि बुढ़िया घर पर नहीं है, तब वह कटोरा उठाकर घर के पिछवाड़े में फेंक आई। कार्तिक स्नान के बाद जब बुढ़िया घर पर आई तो उसे खिचड़ी का कटोरा नहीं मिला। वह भूखी ही रह गई। बार बार एक ही बात कहती कि कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा खिचड़ी का कटोरा। दूसरी ओर पड़ोसन ने जहाँ खिचड़ी गिराई थी वहाँ एक पौधा उग गया जिसमें दो फूल खिले। एक बार राजा उस ओर से निकला तो उसकी नज़र उन दोनों फूलों पर पड़ी और वह उन्हें तोड़कर अपने घर ले आया। घर आने पर वह फूल उसने अपनी रानी को दे दिए, जिन्हें सूंघने पर रानी गर्भवती हो गई। कुछ समय बाद रानी ने दो पुत्रों को जन्म दिया। जब वह बड़े हो गए तब वह किसी से भी नहीं बोलते थे, लेकिन जब वह दोनों शिकार पर जाते तब रास्ते में उन्हें वही बुढ़िया मिलती जो अभी भी यही कहती कि कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा खिचड़ी का कटोरा। बुढ़िया की बात सुनकर वह दोनों बोले कि मैं हूँ तुम्हारी खिचड़ी और मैं हूँ तेरा कटोरा। हर बार जब भी वह शिकार पर जाते तो बुढ़िया यही बात कहती और वो दोनों वही उत्तर देते। एक बार राजा के कानों में यह बात पड़ गई। उन्हें आश्चर्य हुआ कि दोनों लड़के किसी से नहीं बोलते हैं, तब यह बुढ़िया कैसे बुढ़िया से कैसे बातें करते हैं। राजा ने बुढ़िया को राजमहल में बुलाया और कहा कि हमसे तो कभी ये बिल्कुल नहीं बोलते, तुमसे यह कैसे बोलते हैं। बुढ़िया ने कहा कि महाराज मुझे नहीं पता ये मुझसे कैसे बोल लेते हैं। मैं तो कार्तिक मास का व्रत करती थी और भगवान कृष्ण मुझे खिचड़ी का कटोरा भरकर दे जाते थे। एक दिन मैं स्नान करके वापस आई तो मुझे खिचड़ी का कटोरा नहीं मिला।
तो मैं कहने लगी कि कहाँ गई मेरी खिचड़ी और कहाँ गया मेरा कटोरा। तब इन दोनों लड़कों ने कहा कि तुम्हारी पड़ोसन ने तुम्हारी खिचड़ी फेंक दी थी तो उसके दो फूल बन गए थे। वह फूल राजा तोड़कर ले गया था और रानी को रानी ने उसको सूंघ लिया तो हम दोनों लड़कों का जन्म हुआ। हमें भगवान कृष्ण ने तुम्हारे लिए ही भेजा है। सारी बात सुनकर राजा ने बुढ़िया को महल में ही रहने को कहा और बुढ़िया खुशी खुशी महल में रहने लगी। कार्तिक महाराज, जैसे आपने बुढ़िया को दाना पानी और खुशियाँ दी, वैसे ही कहानी कहने वाले को और सुनने वाले को, वैसे ही आपका व्रत करने वाले को, सबको देना। धन्यवाद। जय कार्तिक महाराज। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।